हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Nirog Today में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एक बहुत ही उपयोगी औषधि प्लांट के बारे में, जिसे आप जानते हैं। इसे हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि आप देख रहे हैं, यह कपास का पौधा Cotton का प्लांट है, जिसका बोटेनिकल नेम गॉसिपियम हर्बेसियम है। इसकी फैमिली मालवेसी होती है। कपास के बारे में हम सब लोग जानते हैं, इसके फ़ायदे के भी बारे में जानते हैं। हम इसका प्रयोग रुई के रूप, Cotton के रूप में करते हैं। इसके हम कई जैसे तेल के रूप में भी इसका हम इस्तेमाल करते हैं, उसकी हम खेती भी करते हैं। इसकी ज़्यादातर दो ही प्रजातियाँ पाई जाती हैं, श्वेत और एक गुलाबी या थोड़ा पीले कलर की इसका फूल होता है। इसमें शर्करा, protein, phosphorus, calcium, iron, vitamin A, B, C, D और ई भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो इसके हम आज इसके बारे में हम आप इसके जो और घरेलू जो इसके हैं आप इसका उपयोग करते हैं, लेकिन इसके जो लाभदायक गुण हैं, औषधीय गुण हैं, उसके बारे में हम इस वीडियो में आपको बताते हैं। जैसे कि कान रोग की समस्या से आप परेशान हैं, कानों में दर्द हो रहा है, उस वजह से आप बहुत से दवाएँ खाएँ लेकिन फिर भी ठीक नहीं हो रहा है। इसमें भी कपास का बहुत ही चमत्कारी प्रयोग है कान दर्द में। इसके पत्ते का जो आप देख रहे हैं, इसका हम रस निकाल कर अगर कानों में डालते हैं, जो आप कान में दर्द हो रहा है, पीड़ा हो रही है, उसमें आपको बहुत फ़ायदा होगा। नेत्र रोग में भी जितने भी नेत्र रोग की समस्याओं से आप परेशान हैं, उसमें भी इसका बहुत ही चमत्कारी प्रयोग है। इसके पत्ते को हम पीस कर इसमें थोड़ा सा दही मिलाकर पेस्ट बनाकर अगर आँखों के पलकों के ऊपर या आसपास वाली जगह पर इसको लगाते हैं तो जो आँखों में दर्द है, पीड़ा है, सूजन है, लालिमा है, जितनी भी समस्याएं हैं, उन सब में आपको बहुत ही इसका चमत्कारी औषधि लाभ प्राप्त होगा। दस्त, डायरिया के से आप परेशान हैं, ज़्यादातर मौसम की चेंज की वजह से यह समस्या आती है, तो इसमें से ये कपास बहुत ही उपयोगी है। इसके जो आप देख रहे हैं, इसके पत्ते को, इसके जो पौधे के जो पत्ते हैं उसको हम तोड़कर उसको क्या करेंगे, हम छाया में सुखा लेंगे और उसका हम पाउडर बनाकर अगर रोज़ दिन में दो बार खाते हैं तो इसमें दर्द, पीलिया, पेचिश में आपको बहुत ही चमत्कारी लाभ प्राप्त होगा इस कपास से। भूख बढ़ाने, जैसे कि भूख मगनाग जो हो गई है आपकी, कम हो गई है, आपको भूख नहीं लगी, उससे आप परेशान हैं, तो उसमें भी इसका बहुत चमत्कारी प्रयोग है। जो आप देख रहे हैं कपास के जो फूल होते हैं उसका हम क्या करेंगे, चूर्ण बना लेंगे और उसमें क्या करेंगे, शहद मिला लेंगे और बराबर की मात्रा में एक चम्मच अगर खाते हैं तो इससे जो आपकी भूख है वह खुल कर आएगी और आपको जितने भी पेट रोग में, उदर रोग में कीड़े हैं उसमें भी आपको लाभ प्राप्त होगा।
बवासीर में भी यह बहुत ही चमत्कारी है। पाइल्स में, अर्श में इसका बहुत ही चमत्कारी औषधि प्रयोग है। इस कपास के पत्तों का हम रस निकाल कर तथा नींबू का रस दोनों को बराबर मात्रा में और मिला कर लेते हैं तो बवासीर में जो दर्द है उसमें आपको सहनी पीड़ा हो रही उसमें आपको बहुत ही चमत्कारी फायदा होगा। स्तनों में जैसे कि स्तन ब्रेस्ट जो होते हैं, छाती जो होती है, अगर किसी की क्या हो कि बहुत कम है, बढ़ नहीं रही है, बहुत अंदर है, उसको अगर बढ़ाने के लिए इसके बीजों का अगर चूर्ण बनाकर उसमें दूध है और मिश्री मिलाकर मात्रा में, समान मात्रा में अगर एक चम्मच खाते हैं तो इससे जो स्तनों की लंबाई वो बढ़ जाती है, छाती जो होती है सुडौल दिखने लगती है और अच्छी भी लगती है। यह महिलाओं की जो समस्या है उसमें भी है, बहुत ही चमत्कारी औषधि प्रयोग है। पथरी में भी इसका बहुत ही उपयोगी प्रयोग है इस कपास का। इसके जो आप जड़ देख रहे हैं, इसको जड़ को हम सुखाकर उसका हम क्या करेंगे, काढ़ा बनाकर अगर रोज़ पीते हैं तो पथरी में जो जलन, पेशाब करने में जो समस्या हो रही है उसमें आपको आराम मिलेगा। जोड़ों के दर्द में, जैसे जोड़ों में दर्द हो रहा है, आपको उठ बैठ नहीं पा रहे हैं, उसमें भी इस कपास के पत्ते में क्या करेंगे हम तेल लगाकर, अगर जोड़ों में जहाँ दर्द हो रहा है तेल लगाकर थोड़ा गर्म करके उस जोड़ों वाली जगह पर अगर बांधते हैं तो जोड़ों के दर्द में आराम मिलेगा। जैसे कि सूजन है कहीं भी शरीर में, पैरों में, उसमें दर्द है, आपका पैरों में सूज आया, उसमें भी इसमें जो है कि इसके लिए हम कपास की जो जड़ है उसको हम जलाकर उसकी राख जो होती है, भस्म होती है, उसको हम उस जगह पर अगर लगाते हैं तो उसमें सूजन में आपको आराम मिलेगा। महिलाओं में प्रदर लिकोरिया जितनी भी समस्याएं हैं, सफ़ेद पानी आना, उसमें भी इसका बहुत चमत्कारी औषधि प्रयोग है। उसमें दर्द है तो इस कपास के जो फूल हैं उसको हम क्या करेंगे, सुखाकर उसका हम चूर्ण बनाकर उसमें चाहे तो थोड़ा सा मिश्री भी मिलाकर और चाहे बिना मिश्री का भी एक चम्मच अगर खाते हैं दिन में दो बार, तो जिस जो होती है कि जो क्या होती है कि प्रदर लिकोरिया समस्याओं में आपको फ़ायदा होगा। इसके अलावा जैसे कि जो पीरियड होता है अगर तीन महीने के बाद अनियमित होता है उसमें भी इसे बहुत ही फ़ायदेमंद है इसका ये कपास की ये जो फूल का जो पाउडर होता है। नपुंसकता, धात रोग, कमजोरी जितने भी पुरुषों में भी है उसमें भी इसके जो कपास के जो फूलों हैं उसको हम सुखाकर पाउडर बना लें और इसकी जड़ का भी चाहे तो आप दोनों को पाउडर बना के और उसमें थोड़ा सा मिश्री मिलाकर अगर लेते हैं, पानी या जल के साथ अगर लेते हैं तो कमजोरी जो हो आपके अंदर, जो शारीरिक क्षमता जो कम हो गई है उसको भी यह बढ़ाने में बहुत ही कारगर और बहुत ही उपयोगी इसका यह प्रयोग है। अंडकोश में से सूजन है, दर्द है, उसमें भी इसके पौधे की जो मीगी होती है उसको हम पेस्ट बनाकर अगर अंडकोश में जहाँ सूजन है उस जगह पर अगर लगाते हैं उस सूजन में फ़ायदा होगा। तो ये इस कपास का यह बहुत ही उपयोगी यह पौधा है। इसका आप अगर Cotton जो होती है, अगर रुई जो इसका हम अगर दीपक भी जलाते हैं तो जितने भी बैक्टीरिया, जितने भी हानिकारक हमारे आसपास जीवाणु हैं, उन सबका भी नाश होता है और रोगों से मुक्ति मिलती है। तो इसका आप ज़रूर प्रयोग कीजिएगा। बहुत ही उपयोगी औषधि पौधा है कपास का, जिसका आप इसके फ़ायदों को आप ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक और उपयोगी औषधि प्लांट के रूप में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।